बच्चों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel CareerMakeupAcademics में। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं क्लास 10th की एक्सरसाइज 1.2 और क्वेश्चन नंबर 1। तो क्वेश्चन नंबर 1 को स्टार्ट करते हैं। क्या है question? Prove that under root five is irrational. तो आपको प्रूव करना है कि अंडर रूट फाइव जो है वो इरेशनल है। तो कैसे इसको प्रूव करना है, स्टेप टू स्टेप समझने की कोशिश करते हैं और आई होप कि आपको ये जो है वो अच्छे से समझ आ जाएगा। सबसे पहले क्या करना आपने, let us assume, let us assume the contrary, contrary that under root five is a rational, is rational number है। मानते हैं कि ये एक रेशनल नंबर है। तो रेशनल नंबर की कंडीशन क्या होती है? तो रेशनल नंबर जो होता है उसकी कंडीशन होती है वो पी बाई क्यू की फॉर्म में होता है। तो हम यहाँ पे ए और बी मान लेते हैं इसको। तो अब देखिए ए और बी क्या होने चाहिए, A and B are co prime numbers. तो को प्राइम नंबर कौन से नंबर होते हैं? को प्राइम वो नंबर जिनका एच सी एफ क्या होता है, 1 होता है। तो इसको हम रीअरेंज कर लेते हैं, तो ये क्रॉस मल्टीप्लाई होगा तो ये आ जाएगा आपका under root five B equals to में ए। अब आपने क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप में स्क्वायर कर देना, squaring both side, squaring both side. तो दोनों तरफ जब स्क्वायर करोगे तो आपके पास कंडीशन कुछ इस तरीके से बन जाएगी, रूट हट जाएगा, फाइव बी का स्क्वायर इक्वल्स टू ए का स्क्वायर। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ सामने दिखाई दे रही होगी, ए स्क्वायर जो है वो किससे डिवाइड हो रहा है, A square is divisible by, divisible by 5 से डिवाइड हो रहा है, ठीक है। और थ्योरम 1.3 क्या कहती है, अगर ए स्क्वायर फाइव, फाइव से डिवाइड हो रहा है तो ए भी क्या होगा, A is also divisible by 5। तो ए स्क्वायर भी किससे डिविजिबल होगा, 5 से होगा। इसको 1 दे देते हैं हम। अब ए क्या है आपके पास, लेट अस सपोज के ए क्या है हमारे पास, ए कोई हमारे पास नंबर है जो किसके बराबर है, फाइव सी के बराबर है। तो अब आप ये वैल्यू उठा के यहाँ पर डाल दो, ठीक है, जहाँ पर आपके पास, अ, ए आता है तो वहाँ पे आप जो है फाइव बी स्क्वायर डाल दो और ए स्क्वायर की जगह आप ये वाली वैल्यू डाल दो। तो ये इसकी जगह डाल दो, ये उसकी जगह डाल दो। देखो ए की जगह क्या आ गया, हमने डाल दिया फाइव बी का स्क्वायर और ए स्क्वायर तो ये आ जाएगा फाइव सी का स्क्वायर, ठीक है। फाइव सी का स्क्वायर करोगे तो क्या आ जाएगा आपके पास, तो ये आ जाएगा आपके पास फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ये एज इट इज़ रहेगा, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव सी का स्क्वायर आ जाएगा, फाइव वन ज़ा फाइव, तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। तो आपके पास अब क्या आ जाता है, आपके पास आ जाता है B square equals to five c square, ठीक है। तो इस कंक्लूजन से आपके पास क्या आता है, इस कंक्लूजन के बाद आपके पास आती है कंडीशन। यहाँ पे आप देखोगे तो बी स्क्वायर किससे डिवाइड हो रहा है, फाइव से। B square is divisible by five, b square जो है फाइव से डिविजिबल है, तो थ्योरम वन पॉइंट थ्री के अकॉर्डिंगली बी भी क्या होगा, is also also divisible by five. तो ये आ गया आपके पास कंडीशन नंबर सेकंड। तो अब यहाँ पे देखोगे फर्स्ट और सेकंड में, फर्स्ट और सेकंड में दोनों में कॉमन क्या आ रहा है, फाइव फाइव आ रहा है ना। तो by first and second equation, first and second equation से क्या आ रहा है, हमने तो ऊपर माना था कि ए एंड बी हैव क्या आ रहा है, कॉमन फैक्टर, कॉमन फैक्टर यहाँ पे क्या आ रहा है इनका फाइव आ रहा है। तो एक्चुअल में हमने क्या माना था कि इन दोनों का, का को ये दोनों क्या है, को प्राइम नंबर है, ए और बी क्या है आपके पास, को प्राइम नंबर है, A and B are co prime number है, बट यहाँ पे इनका क्या आ रहा है कि फाइव कॉमन फैक्टर आ रहा है। तो ये जो कंट्राडिक्शन अराइज हो रही है ना, ऊपर और नीचे वाले जो यहाँ पे ले लो, यहाँ पे आपके पास क्या था, बी था, ए और बी क्या थे आपके पास, दो को प्राइम नंबर्स थे। तो लेकिन जब हमने इन दो कंडीशंस को देखा तो यहाँ पर हमारे पास ए और बी क्या आ रहे हैं आपके पास, इनका जो कॉमन फैक्टर आ रहा है वो फाइव आ रहा है। तो अब आप कह सकते हो कि this contradiction arise due to, this contradiction arise due to our wrong assumptions. हमने ऊपर ही जो है रॉन्ग अज्यूम किया था, हमारी जो रॉन्ग अजम्पशन थी उसकी वजह से ये जो है विरोधाभास आ रहा है, ठीक है जी। तो आप कह सकते हो this contradiction arise due to our wrong wrong assumptions. तो आप लिख सकते हो कि आपके पास जो अंडर रूट फाइव क्या है, under root five is an irrational number, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, under root five is an irrational number, so we can say that, we can say that under root five is a is an irrational number. तो ये आपका क्वेश्चन था और इस तरीके से आप under root two, under root six, under root seven इस तरह के क्वेश्चंस को प्रूव कर सकते हैं। आई होप कि आपको क्वेश्चन नंबर वन समझ आया होगा। आप वेट करें, दूसरी वीडियो भी जो है वो बड़ी जल्द अपलोड हो जाएगी। मुझे दीजिए इजाज़त, जय हिंद, जय भारत।